नमस्कार दोस्तों, आप सभी राजस्थानी भजन प्रेमी मित्रों का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। मित्रों, मैं हूं प्रेम और एक नए वीडियो के साथ में। दोस्तों, पिछले काफ़ी दिनों से मैं वीडियो नहीं बना रहा हूं, उसका कारण मैं बता देता हूं आपको कि मैं कुछ घरेलू परिस्थितियों के कारण हारमोनियम नहीं बजा सकता। तो आप थोड़ा सा धैर्य रखें और जैसे ही मुझे समय मिलेगा तो मैं कंटिन्यूटी से वीडियो अपलोड करता रहूँगा। बहुत ही अच्छे अच्छे नए नए वीडियो मैं आगे बनाऊँगा, तो आप मेरे चैनल पर बने रहिए और जो पहले मैंने जो वीडियो बना रखे हैं उनको आप देखें और प्रैक्टिस किया करें रोज़, तो प्रैक्टिस करते रहिए। आगे जैसे मुझे समय मिलेगा तो मैं लगातार वीडियो अपलोड करता रहूँगा। रोज़ एक वीडियो मैं बनाता हूँ, लेकिन अभी मैं कुछ कारणों से बना नहीं पा रहा हूँ। तो तब तक आप लोग जितने वीडियो मैंने बना रखे हैं उनका आप प्रैक्टिस कीजिए और प्रैक्टिस से आप परफेक्ट बनेंगे, रियाज कीजिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक बहुत ही प्यारा सा चेतावनी भजन के जो Lyrics है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और जो भजन है उसके बोल है माला रो मणियों भजन वाली डोरी। इस भजन को मैंने हारमोनियम पे बता दिया है कि इस भजन को कैसे बजाना, बहुत ही सरल तरीके से बजने वाला भजन है और बहुत प्यारा भजन है। तो इस भजन के जो चार अंतरे हैं और एक मुखड़ा है उसको मैं आपको बताऊंगा। तो बिल्कुल आप उस अंतरे को और मुखड़े को आप सीख जाएंगे। तो दोस्तों, इसका जो मुखड़ा है वो है माला रो मणियों भजन वाली डोरी, आछा घरा में पोयो जमारो माया जाल में खोयो। इसका ये मुखड़ा है माला रो मणियों भजन वाली डोरी, आछा घरा में पोयो जमारो माया जाल में खोयो। अब दोस्तों, इस भजन का जो पहला अंतरा है वो है सतरी संगत में कदे नहीं आयो। सतरी संगत में, ये देखो ये यहाँ से, सतरी संगत में कदे नहीं आयो, ऊपर वाड़े जोयो, ऊपर वाड़े जोयो, जमारो माया जाल में खोयो। उसके बाद में वापस अंतरा ये मुखड़ा आ जाएगा माला रो मणियो भजन वाली डोरी। अब दोस्तों, दूसरा जो अंतरा है वो अड़िए रे गलिए फिरे भटकतो, अड़िए रे गलिए फिरे भटकतो, मुंडो काच में जोयो, मुंडो काच में जोयो, जमारो माया जाल में खोयो। इसका जो दूसरा अंतरा है वो ये है अड़िए रे गलिए फिरे भटकतो, अड़िए रे गलिए फिरे भटकतो, मुंडो काच में जोयो, मुंडो काच में जोयो, जमारो माया जाल में खोयो। माला रो मणियो भजन वाली डोरी, आछा ग्रा में पोयो, जमारो माया जाल में खोयो। अब मित्रों, इसका जो तीसरा अंतरा है ना वो है गई रे जवानी आयो बुढ़ापो, गई रे जवानी आयो बुढ़ापो, धोला देखने रोयो, धोला देखने रोयो, जमारो माया जाल में खोयो। इसका जो तीसरा अंतरा है वो है गई रे जवानी आयो बुढ़ापो, धोला देखने रोयो, जमारो माया जाल में खोयो। अब दोस्तों, इसका जो चौथा अंतरा वो है केत कबीर सुनो भाई साधु, केत कबीर सुनो भाई सुनो रे भाई साधो, काई संसारिया में जोयो माया जाल में खोयो, काई संसारिया में जोयो माया जाल में खोयो। केत कबीर सुनो रे भाई साधो, काई संसारिया में जोयो माया जाल में खोयो। मुखड़ा आपको याद रह जाएगा, माला रो मणियो भजन वाली डोरी, आछा घरा में पोयो जमारो माया जाल में खोयो। तो ये भजन आपको कहाँ मिलेगा, जहाँ मैंने प्लेलिस्ट बना रखी उसमें चेतावनी भजन का एक फोल्डर बना रखा है, उसके अंदर मैंने आपको बताया। और इस भजन के अंदर जो सुर लगेंगे वो लगेंगे सा कोमल गा मा, ये वाले सुर लगेंगे। सा कोमल गा वाला स्केल है जो राजस्थानी भजनों का, वो लगेगा। सा कोमल गा मा पा कोमल नी और सा, ये वाला स्केल इसके अंदर लगेगा। और बहुत ही प्यारा सा देसी अंदाज में देसी तरीके से आप इस भजन को गा सकते हैं। अंतरे मैंने आपको बता दिए, चाहो तो आप इसको लिख के याद कर सकते हो। और प्रैक्टिस के लिए मैं आपको कह रहा हूँ कि इस भजन की आप प्रैक्टिस कीजिए। और देखिए दोस्तों क्या होगा ना, जब अपने को खुद को एक दो भजन बजाने आ जाएंगे ना, तो अपना जो इंटरेस्ट है, जो अपना जो रुझान है वो ऑटोमेटिकली बढ़ने लगेगा। तो सबसे पहले आप दो चार भजन बजाना सीखिए, धीरे धीरे सुर का ज्ञान कीजिए। और रटना तो बिल्कुल भी नहीं है कि सर ने चौथी काली से बजाया तो मैं भी यहाँ से बजा लूँ, नहीं। आपका स्केल अपने को समझना है और अपना स्केल समझने के बाद में सुर की जो आवाज़ है, जो रेंज है, उसको समझना है। यानी प्रत्येक भजन को आपको प्रत्येक बटन से बजाना आना चाहिए। तीसरी काली से, पांचवी काली से, जहाँ से आपको कह दिया तो वहाँ से वो प्रत्येक स्केल है जो वो बजाना आना चाहिए। और मैं तो कहता हूँ मैंने जो राजस्थानी भजनों के जो स्केल बताए तीन, उनको आप प्रत्येक बटन से बजाने का कोशिश करें। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैंने एक वीडियो बना रखा है बिल्कुल सिंपल और देसी अंदाज में, वो है सारेगामा निकालने का पैटर्न, है ना। उसमें मैंने सारेगामा निकालने का जो पैटर्न बताया वो अपने को आना चाहिए। और उस पैटर्न की आप प्रैक्टिस प्रत्येक बटन से करें, प्रत्येक बटन से अपन सारेगामा बजाना सीखेंगे ना तो बिल्कुल अपने लिए बहुत आसान हो जाएगा। और साथ ही रियाज करें आप लोग। देखिए रियाज में ऐसा लगता है बोरिंग सा महसूस होता है, लेकिन रियाज के बगैर ये काम नहीं होने वाला। तो आप प्रैक्टिस करते रहिए डेली कंटिन्यूटी से। अगर मान लीजिए अपन पाँच दिन प्रैक्टिस कर रहे हैं और पाँच दिन नहीं कर रहे हैं, तो इसका मतलब पाँच दिन अपन ने किया ही नहीं, ये हो जाएगा फिर। तो डेली आप प्रैक्टिस करते रहिए, कंटिन्यूटी रखिए, तो बिल्कुल अच्छा सा सुधार आएगा। तो नमस्कार दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना। साथ ही चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और जल्दी मैं लगातार वीडियो अपलोड करने वाला हूँ, थोड़ा सा आप धैर्य रखिए। धन्यवाद।